इसलिए कांग्रेस की बात करना बेकार है और कांग्रेस का भविष्य खत्म है।
जी।
बिहार में तो अगले बार तो एक सीट धोखा से ले लिया था किशनगंज।
किशनगंज। जी।
इस बार हम लोग चालीसों सीट गठबंधन को एनडीए को मिलेगा।
विकास की परम आवश्यकता है और उसके लिए जो नया गठबंधन हुआ है, नया न कहिए पुराने घर में आदरणीय मुख्यमंत्री जी लौटे हैं, उनका स्वागत है और बिहार के विकास के लिए बहुत ज़रूरी था। के क्षेत्र में किया गया है, रेलवे के क्षेत्र में तीन तीन करोड़ का निर्माण किया गया।
इतिहास में सब चीज़ लिखा हुआ है, ये उन लोगों का सोच नहीं है, ये एनडीए का एनडीए का सोच है और माननीय मुख्यमंत्री जी का सोच है। इसलिए श्रेय लेने से कुछ नहीं होगा, जनता सब जानती है।
नमस्कार, मेरा नाम सदनजड़, आप देख रहे हैं EK News24। बिहार में खेला होवे खेला होवे खेला हो चुका है। नीतीश कुमार पुराने घर में आ चुके हैं, सत्ता परिवर्तन हो चुका है। तेजस्वी यादव कह रहे थे इतना आसानी से तख्ता पलट होने नहीं देंगे, लेकिन जब से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शपथ ग्रहण किया है, उनके साथ जो मंत्री हैं वो शपथ ग्रहण किए हैं, तब से सब, सब कुछ सही चल रहा है। आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए एक तरफ सुल्तानगंज से हैं जदयू कोटे से विधायक हैं ललित नारायण मंडल, और दूसरे तरफ हमारे मुंगेर से विधायक भारतीय जनता पार्टी के हैं प्रणब कुमार। पहले हम आप ही से सवाल करते हैं, प्रत्येक कदम पर कांग्रेस, जदयू, तमाम क्षेत्रीय दलों की अनदेखी की, आखिर यूं ही कोई बेवफा नहीं होता।
देखिए, कांग्रेस तो हमेशा वो वंशवाद की राजनीति किया है और वो किसी दूसरे दल को आगे बढ़ने नहीं देने की उसकी प्रवृत्ति है। हम लोगों ने इतने दिनों में देख लिया कि जिस गठबंधन का निर्माता नीतीश कुमार है उसमें उसकी कोई अहमियत नहीं रह गई थी और इसमें मुख्य रोल कांग्रेस का था। इसलिए कांग्रेस की बात करना बेकार है और कांग्रेस का भविष्य खत्म है।
जी।
बिहार में तो अगले बार तो एक सीट धोखा से ले लिया था किशनगंज।
किशनगंज। जी।
इस बार हम लोग चालीसों सीट गठबंधन को एनडीए को मिलेगा और सचमुच में जो माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि 400 के पार, इस बार 400 के पार वो चले जाएंगे।
आपके पुराने साथी अब आपके साथ हैं। अब तो भारतीय जनता पार्टी बिहार में पहले तो मजबूत स्थिति में थी, अब और मजबूत स्थिति में हो गई है। तो क्या 40 में से इस किशनगंज जो सीट छूट-, छूटा था उस बार भी आप लोग अपने पाले में ले लेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो आपको धन्यवाद देना चाहते हैं। बिहार को विकास की परम आवश्यकता है और उसके लिए जो नया गठबंधन हुआ है, नया न कहिए पुराने घर में आदरणीय मुख्यमंत्री जी लौटे हैं, उनका स्वागत है और बिहार के विकास के लिए बहुत ज़रूरी था। जहाँ तक किशनगंज सीट की है तो मुश्किल से लगता है दस से पंद्रह हज़ार के अंतराल से वो जीत पाए थे। और इस बार जो लहर है वो स्पष्ट 400 पार का संदेश भारत की जनता दे रही है। बिहार की चालीसों सीट किशनगंज सहित इस बार एनडीए की झोली में आना तय है। आप सर्वे देखिए, लोगों से बात कीजिए तो बिहार के चालीसों सीट पे एनडीए का जीत सुनिश्चित होने जा रहा है, बिहार की जनता करने जा रही है।
सत्रह महीने बनाम सत्रह साल का ये एक नारा दिया जा रहा है और जब सत्रह महीने आरजेडी सत्ता में थी तो नीतीश कुमार क्या उब चुके थे? भ्रष्टाचार हो, चाहे दुष्कर्म का मामला हो, चाहे क्राइम का हो, ये तो ग्राफ बढ़ चुका था, ये किसी से छिपी नहीं थी।
देखिए, भारत की राजनीति में अभी दो शिखर पुरुष हैं, जिस पर न वंशवाद का कोई आरोप है, न भ्रष्टाचार का कोई आरोप है, न जातिवाद का कोई आरोप है। उसमें हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी हैं और बिहार के मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार हैं। और इन दोनों के नेतृत्व में बिहार दिन दुगनी रात चौगनी की रफ्तार से बिहार का विकास होगा और जो गलतियाँ पिछली सरकार से के मंत्री लोग किए थे उस सब का निवारण किया जाएगा और बिहार भयमुक्त है, था और रहेगा, उसमें किसी की दादागिरी नहीं चलेगी।
प्रणब जी, कल बजट पेश किया गया है, ये कहा जा रहा है कि ये सी गुफा छोड़ा गया है, इसमें गरीबों के हित में कुछ भी नहीं है, लेकिन जो कहते हैं मैं दिया जाता है एक गरीबों के हित में, वो सब नहीं दिया गया है इसमें बजट में, और बस जो उद्योगपति हैं उसके लिए ये बजट है।
देखिए, आदरणीय प्रधानमंत्री का जो सोच है भारत को विश्व सैंतालीस तक विकसित करने के लिए, उसका एक झलक है इस बजट में। अब गरीब की बात करते हैं, मनरेगा में के कार्यों के लिए जो राशि बढ़ाया गया है, युवाओं को रोजगार के क्षेत्र में किया गया है, रेलवे के क्षेत्र में तीन तीन करोड़ का निर्माण किया गया है। इसलिए ये बहुआयामी बजट है और कौन कहता है उससे अंतर नहीं पड़ता है। ये भारत को विकास, भारत के विकास को गति देने वाला बजट है और ये समग्र समावेशी बजट है, सभी के हितों का ख्याल रखा गया है।
आने वाले आगामी लोकसभा चुनाव है 2024, आपके पुराने साथी भी साथ में हैं। मम-, इंडिया गठबंधन की जो को फाउंडर और एक सूत्र में बांधने वाले नीतीश कुमार अब अलग हो चुके हैं। कहा यह जा रहा है कि ममता बनर्जी का एक अलग राग है वहाँ से कि 40 सीट भी कांग्रेस नहीं जीत पाएगी, और अखिलेश प्रसाद सिंह जो उत्तर प्रदेश के सपा प्रमुख हैं उनके भी एक अलग राग है। तो क्या कांग्रेस पार्टी इस बार कितनी सीट पर सिमटेगी और भारतीय जनता पार्टी को कितनी सीट आने वाली है इस बार?
देखिए, जब गठबंधन होता है तो विकास को ध्यान में रख के गठबंधन होता है। ये जो गठबंधन बन रहा है या बन रहा था, वो सिर्फ मोदी को रोकने के लिए गठबंधन था, देश की जनता समझ रही है। और ये भानुमति कुन के कुनबे के तरह है, कुछ नहीं होने वाला है इसको। ये सब भ्रष्टाचारी लोग हैं जो कि देश के विकास को बाधित करना चाह रहा है, देश को गर्त में ले जाना चाह रहा है। भारत की जनता जान रही है। इसलिए समूचे भारत में माननीय प्रधानमंत्री जी और बिहार में हमारे नीतीश जी के नेतृत्व में 24 और 25 दोनों हम लोग जो अभियान है, जो चुनाव है, इस चुनावी मैदान में हम लोग सफलता हासिल करेंगे।
अ, अ, ललित नारायण जी, एक सवाल आपसे है कि 2024 की तो चुनाव आप लोग साथ में लड़ेंगे, लेकिन ये जो 17 महीने जो आप लोग राजद के साथ सत्ता में रहे हैं, इसमें कहा यह जा रहा है, अ, तेजस्वी यादव हो चाहे बड़े-बड़े नेता हो आरजेडी के, वो लोग ये कह रहे हैं कि 17 महीने में जो हमने कार्य किया वो 5 साल के बराबर है। हम लोगों ने जो बहाली वैकेंसी दी, हम लोगों ने रोजगार का मुद्दा बनाया और रोजगार दिया, जनता देख रही है, आने वाले समय में बताएगी। ये काम लेने का श्रेय लगा, लगा हुआ है, होड़ लगा हुआ है कि हमने काम किया, हमने काम किया है।
देखिए, इतिहास में सब चीज़ लिखा हुआ है कि माननीय तेजस्वी जी या माननीय लालू जी 2005 तक क्या किए हैं, बिहार को कहाँ से कहाँ तक ले चले गए थे। और ये जो वैकेंसियाँ थी और ये जो नियुक्तियाँ हुई शिक्षकों की, ये तो सात निश्चय टू का सब माने खेल है ये।
जी।
तो ये पिछली सरकारों का जो हम लोगों का एनडीए की सरकार थी, उसी वक्त से ये सात निश्चय वन और सात निश्चय टू के आधार पर सारी नियुक्तियाँ हुई हैं। और बहाली ऐसा हुआ था आज तक? आप तो पिछली सरकारों में आप देखें, पाँच के पहले की सरकार का आप देखिए कि इतनी ज़्यादा ज़्यादा वैकेंसियाँ कभी हुई थी, या वैकेंसियाँ हुई थी तो कहाँ पर गांधी मैदान में या अलग-अलग ज़िले के मैदानों में रेवड़ियों की तरह नियुक्तियाँ पत्र को बांटी गई थी।
ये उन लोगों का सोच नहीं है, ये एनडीए का एनडीए का सोच है और माननीय मुख्यमंत्री जी का सोच है। इसलिए श्रेय लेने से कुछ नहीं होगा, जनता सब जानती है।
आप सुन रहे थे एक तरफ हमारे साथ प्रणब कुमार जो कि मुंगेर से विधायक भारतीय जनता पार्टी के हैं, एक तरफ सुल्तानगंज से जदयू कोटे से विधायक ललित नारायण मंडल हैं। इन दोनों ने हमारे सवाल का जवाब दिया। प्रणब कुमार ने साफ तौर पर कहा कि अब हम लोग एनडीए में नीतीश कुमार आ चुके हैं, तो हम लोगों की जो लड़ाई है 2024 और 2025 के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के ही साथ होगी और अच्छे तरीके से हम लोग जीतेंगे, जनता हम लोगों के साथ है। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि जो क्या कुछ नीतीश कुमार ने किया है, 2005 के पहले क्या स्थिति थी, इतनी बहाली नहीं आई थी, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ही इतनी बहाली लाई और हम लोग जब एनडीए में थे उसी समय हम लोगों का जो कार्य है ये कितनी बहाली आएगी ये सब हो चुका था, लेकिन हम लोग किसी कारण से सत्ता से हट चुका, गठबंधन टूट गया था और हम लोग महागठबंधन में चले गए थे। अब ये दोनों साथी एक साथ आ चुके हैं। आगामी लोकसभा चुनाव 2024 है, इसके ऊपर भी इन दोनों ने साफ तौर पर कहा कि आने वाले जो लोकसभा चुनाव 2024 है उसमें 40 में से 40 सीट हम लोग यहाँ से जीतेंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएंगे और 400 से अधिक सीट जीतेंगे पूरे भारत में। बहरहाल इस खबर में इतना ही। अन्य खबर के लिए आप बने रहिए Eknews24 पर। मेरे सहयोगी राहुल के साथ मैं सदन पटना।